हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं केंद्रीय बजट 2021, अ, जो कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने पेश किया इस बजट को, और ये इनका तीसरी बार पेश किया बजट था, ये आपको याद रखना है। और डिजिटल बजट था, ये आप देख रहे हैं इनके हाथ में टैबलेट। तो ऐसा पहली बार हुआ है कि जब डिजिटल बजट पेश किया गया है, क्योंकि इस बार ड्यू टू कोविड पेपर नहीं आ, बना पाए, तो डिजिटल बजट इन्होंने लैपटॉप के थ्रू इन्होंने पेश किया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने, ये आपको याद रखना है। तो this is me Kumar Pankaj, और स्वागत करता हूं आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल cracknow पर। और चलिए शुरू करते हैं बजट। तो दो बातें मैंने आपको बताई कि निर्मला सीतारमन जी का वित्त मंत्री के रूप में तीसरा बजट था और ये डिजिटल था पूरी तरह। ये बात याद रखनी है क्योंकि हो सकता है किसी भी वनडे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि ये बजट डिजिटल था तो कौन सी बार था, तो प्रथम बार था, ये याद रखना है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें है कि जो बात इस बार सिक्स पिलर्स यानी छह स्तंभों की जो घोषणा की गई सीतारमन जी द्वारा, ये पिलर्स आपको याद रखने हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और इन पिलर्स से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है किसी भी एग्जाम में, लेके वनडे से यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, किसी भी एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए इन पिलर्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले है स्वास्थ्य भलाई यानी हेल्थ एंड वेलबींग, दूसरा है भौतिक वित्तीय पूंजी और इंफ्रास्ट्रक्चर यानी physical and financial capital and infrastructure, समावेशी विकास है तीसरा, इंक्लूसिव डेवलपमेंट इसको इंग्लिश में बोलते हैं, चौथा है मानव पूंजी यानी ह्यूमन कैपिटल, और पांचवा है नवाचार और अनुसंधान और विकास यानी innovation and research and development, छठवां है न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन यानी minimum government and maximum governance. इन छह पिलर्स को आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। हो सकता है किसी भी पिलर के बारे में आपसे पूछ लिया जाए, पिलर दे दिए जाएं और पूछा जाए कि इनमें से कौन-कौन से थे, ठीक है। तो याद रखना है ये आपको दोस्तों। एक बार फिर से देख लीजिए, स्वास्थ्य भलाई, भौतिक वित्तीय पूंजी और इंफ्रास्ट्रक्चर, समावेशी विकास, मानव पूंजी, नवाचार अनुसंधान और विकास, न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन। ये छह के छह पिलर आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसी बजट में सीतारमन जी ने आठ क्षेत्रों की पहचान की, फोकस आठ क्षेत्रों की, जो जिन क्षेत्रों पे फोकस किया जाना है, और इनको बोला गया राष्ट्र प्राथमिकी का संकल्प। ये आपको याद रखने हैं। और छह पिलर्स और इन प्राथमिकी के संकल्प में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि ये हैं जिनको प्राथमिकता दी गई है, जबकि पिलर बोला गया है अर्थव्यवस्था के वो पिलर जो मजबूती प्रदान करेंगे। तो ये आपको अलग ध्यान रखनी है दोनों बातें कि ये फोकस किया जाएगा इन आठ पिलर्स पे और वो थे जिनसे अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान की जाएगी, ठीक है। तो छह पिलर्स मैं आपको बता चुका हूँ कौन कौन से हैं, ये हैं और ये हैं जिन पे प्राथमिकी का संकल्प लिया गया वित्त मंत्री द्वारा। तो इनको देखते हैं कौन कौन से हैं। तो पहला है किसानों की आय दोगुनी करना, दूसरा है मजबूत बुनियादी ढांचा, तीसरा है स्वस्थ भारत, चौथा है सुशासन, पांचवा है युवाओं के लिए अवसर, छठवां है सभी के लिए शिक्षा, और फिर है महिला सशक्तिकरण, और अंत में है समावेशी विकास, ठीक है। ये आठ ऐसे फोकस क्षेत्र हैं जिसको राष्ट्र प्राथमिकी का संकल्प के रूप में पहचाना गया है, तो ये ध्यान रखना है आपको। फिर से एक बार देख लीजिए, किसानों की आय दोगुनी करना, मजबूत बुनियादी ढांचा, स्वस्थ भारत, सुशासन, युवाओं के लिए अवसर, सभी के लिए शिक्षा, महिला सशक्तिकरण और समावेशी विकास। मैं इनको इसलिए दोहरा रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है यहाँ से, तो आप बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा। आप जानते हैं कि मैं किस तरह पढ़ाता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही सिर्फ कवर करता हूँ मैं, तो एक भी चीज़ नहीं छोड़नी है आपने, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं इसकी हाइलाइट्स, जिन पे बहुत ज़्यादा एडिटोरियल देखने को मिले हैं, बहुत ज़्यादा चर्चा के विषय रहे, तो इनको हम एक एक करके देखते हैं। ये छह पॉइंट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, इनको ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहली बात जो हाईलाइट रही है कि 75 साल या इससे ज़्यादा उम्र के पेंशनर्स को आईटीआर में छूट। तो आईटीआर क्या होता है आप जानते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना होता है, और वो income income tax return file करने के बाद फिर जैसा भी आपको टैक्स स्लैब में आप आते हैं तब आपको टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है। तो अब कहा कि बोला गया है कि 75 साल या इससे ज़्यादा उम्र के जो पेंशनर्स हैं उनको आईटीआर में छूट देगी सरकार, यानी जो सरकारी सेवाओं से निवृत्त हुए लोग हैं या जिन्होंने पेंशन जिनको मिलती है तो वो अब आईटीआर से उनको छूट मिलेगी। लेकिन आपको एक बात इसमें यहाँ ध्यान रखनी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो लोग अभी भी आ, किसी आ, कंपनी के आ, या तो चेयरमैन हैं या किसी कंपनी में काम कर रहे हैं किसी पोस्ट पे और वो 75 की उम्र से ज़्यादा हैं, उनको आईटीआर फाइल करना है। तो क्वेश्चन अगर सीधा सीधा मिल जाए आपको कि 75 से उम्र के लोगों को आईटीआर फाइल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला गया है, उम्र के 75 से ज़्यादा उम्र के पेंशनर्स को आईटीआर में छूट दी गई है। और ये इसलिए किया गया है ताकि जो लोग 75 से ज़्यादा उम्र के हैं, सेवानिवृत्त हो चुके हैं, उनको आईटीआर फाइल करने के लिए बहुत सारे पेपर को इकट्ठा करना पड़ता है बार बार, फिर अपने सीए से मिलना पड़ता है, सीए को फीस देनी पड़ती है हज़ार पाँच सौ रुपये जो भी हो, तो इसलिए उनको भागा दौड़ी ना करनी पड़े, इसलिए उनको छूट दी गई है। और ये बहुत अच्छा कदम भी हम कहेंगे। बट ये बात ध्यान रखनी है कि जो लोग वर्किंग हैं और जो लोग काम कर रहे हैं किसी प्राइवेट कंपनी में या फिर कहीं भी, उनको आईटीआर से छूट नहीं है, ये सिर्फ पेंशनर्स को छूट दी गई है जो अभी घर पे हैं, ठीक है।
चलिए, पहली बात तो आपकी ये हुई। दूसरी बात एक बोली गई कि पंद्रह साल पुरानी कमर्शियल और बीस साल पुरानी प्राइवेट गाड़ी जो आपकी निजी उपयोग की गाड़ी है, इनको आप स्क्रैप करा सकते हैं। तो स्क्रैप कराना ये वॉलंटियरली है अभी, यानी व्यक्तिगत इच्छा पे आपकी निर्भर करता है। जब तक कोई अधिनियम या कोई निर्देश नहीं आ जाता परिवहन मंत्रालय की तरफ से, अभी तो सिर्फ बजट में इसके बारे में जिक्र किया गया है, वो भी वॉलंटियरली है कि आप वॉलंटियरी आप चाहें आपकी व्यक्तिगत इच्छा के साथ तो आप ऐसा करा सकते हैं स्क्रैप, यानी अपनी गाड़ी का आप फिटनेस टेस्ट कराएं और वो ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट कर रही है या ज़्यादा उसमें कुछ समस्याएं हैं वो एनवायरनमेंट को लेके, तो आप उसको स्क्रैप करा सकते हैं, यानी ख़त्म करा सकते हैं। स्क्रैप का मतलब होता है कि आप उसे ले जाएंगे और उसका कल पुर्जे अलग कर दिए जाएंगे, तो उसको स्क्रैप बोलते हैं, गाड़ी को ख़त्म करना। तो ये अभी वॉलंटियरली है, लेकिन इस पे जल्द ही हो सकता है कि कोई एक्ट या अधिनियम आपको देखने को मिल जाए, ठीक है। और ये ध्यान रखना है कि इसमें पंद्रह साल पुरानी कमर्शियल व्हीकल, यानी जो व्यापारिक प्रयोग के लिए जो गाड़ियां हैं वो पंद्रह साल उनकी समय सीमा है, और जो निजी प्रयोग के लिए गाड़ियां हैं उनके लिए बीस साल की समय सीमा अभी रखी गई है। तो ये बात आपको इसमें याद रखनी है। और ऐसा क्यों किया गया है अगर पूछें तो इसलिए किया गया है कि वित्त मंत्री का कहना था या मानना था कि अगर मान लीजिए कि आपकी गाड़ी बीस साल पुरानी हो गई है, आप उसको स्क्रैप कराते हैं तो फिर आप नई गाड़ी भी एक खरीदेंगे तो उससे प्रोडक्शन करना पड़ेगा। जिस भी गाड़ी की आप ले रहे हैं, आप मारुति का ले रहे हैं, आप किसी नेक्सा की ले रहे हैं, जिसकी भी ले रहे हैं वो अलग मुद्दा है, लेकिन फ़िलहाल आप ये समझिए आप नई गाड़ी खरीदेंगे तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो रोज़गार बढ़ेगा, और रोज़गार बढ़ेगा तो आर्थिक समृद्धि बढ़ेगी, यानी देश तरक्की करेगा, ऐसा बोला गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इसके पीछे की वजह यही है। एक तो जो इन्वायरमेंट है उसके लिए तो बेनिफिशियल है ही, पर्यावरण के उद्देश्य से तो ये बेहतर है ही, बल्कि अर्थव्यवस्था में भी योगदान करेगा, ऐसा बोला गया सरकार के द्वारा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें क्लियर हुई। तीसरी बात, वैक्सीन के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का बहुत बड़ा अमाउंट इन्होंने दिया वैक्सीनेशन के लिए, वैक्सीन जनरेशन के लिए, वैक्सीन बनाने के लिए, ठीक है। आपको पता है आर एन डी पे हमने अभी देखा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे काफ़ी फोकस पिलर रहा है, छः पॉइंट में एक था। और हेल्थ बजट को एक सौ सैंतीस प्रतिशत की ग्रोथ बोली गई है और बताई गई है, इतना ज़्यादा अमाउंट दिया गया है कि पिछले वर्ष की तुलना में ये एक सौ सैंतीस प्रतिशत ज़्यादा हो गया है। तो हेल्थ बजट को एक सौ सैंतीस प्रतिशत तक बढ़ाया गया और इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता भी थी देश को। जिस तरह हम कोविड की इससे उभरे हैं और देश अभी भी लगातार उसी में फंसा हुआ है, अर्थव्यवस्था को कितना ज़्यादा नुकसान हुआ। अगर पहले से हमारा आर्थिक जो आधारभूत ढांचा है स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतर रहा होता तो स्थिति कहीं बेहतर हो सकती थी, लेकिन फिर भी देर आए दुरुस्त आए, वैक्सीन के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ और हेल्थ बजट को एक सौ सैंतीस प्रतिशत की ग्रोथ दी गई है। ये हम देखेंगे किस किस क्षेत्र में कितना पैसा दिया गया है। ये अभी हम सिर्फ की पॉइंट्स देख रहे हैं ताकि आपको एक समझ विकसित हो जाए। आप मेरे साथ अगर पहले से पढ़ते हैं तो ये बात आपको मालूम होगी कि मेरा पढ़ाने का तरीका ऐसा ही है कि पहले आपको मोटा मोटा बता दिया जाए, फिर थोड़ा डीप चलेंगे, ठीक है। एक चीज़ और है, आम करदाता के लिए कोई टैक्स स्लैब में बदलाव नहीं हुआ है। यानी टैक्स स्लैब आप जानते हैं कि जैसे ढाई लाख से ज़्यादा इनकम है तो कितने परसेंट, पाँच लाख से ज़्यादा है तो कितने परसेंट, तो वो जो टैक्स स्लैब था उस बार जैसा पहले था वैसा ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं टैक्स स्लैब में। और लो आम जो मध्यम वर्गीय परिवार थे वो उम्मीद कर रहे थे, यानी जो भी टैक्स पेयर्स थे वो उम्मीद कर रहे थे कि हो सकता है टैक्स में कुछ छूट दी जाए, लेकिन कहीं वहीं कुछ लोगों का मानना था, अर्थशास्त्रियों का, कि हो सकता है टैक्स बढ़ाए जाएं क्योंकि आर्थिक बोझ बढ़ा है सरकार पे। तो सरकार ने ना तो कम किया टैक्स स्लैब को और ना ही बढ़ाया, उसको ज्यों का त्यों छोड़ा, जैसा पिछली बार था सेम वैसा ही वही टैक्स स्लैब मान्य होंगे और उसी हिसाब से टैक्स पे करना होगा। तो आम करदाता के लिए इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया टैक्स स्लैब में, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा है प्रोविडेंट फंड यानी पीएफ पर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा अगर आपका निवेश है, इन्वेस्टमेंट है, तो उस पर टैक्स लगेगा, ये एक बात बोली गई है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है नहीं, इस पे ज़्यादा हम डिस्कस करके टाइम वेस्ट करेंगे नहीं। हाँ, एक चीज़ है जिस पे बहुत ज़्यादा मुझे बोलने की भी ज़रूरत है और आपको समझने की भी, कि विनिवेश का जो लक्ष्य है, यानी जिसको हम अर्थव्यवस्था की भाषा में डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं, उसका 1.75 लाख करोड़ लक्ष्य रखा गया है। और इसमें बोला गया है एलआईसी जैसी कंपनियों का विनिवेश किया जाएगा, डिसइन्वेस्टमेंट किया जाएगा। और बहुत ज़्यादा ये सोशल मीडिया पे चर्चा में है कि सरकार सब कुछ प्राइवेटाइजेशन कर रही है, निजीकरण कर रही है, इसको बेच रही है। हालांकि अगर आप एस्पिरेंट हैं और आप जानते हैं बहुत समय से, तो ये विनिवेश अब से नहीं है, बहुत पुराने समय से ये चला आ रहा था। हालांकि अभी बहुत ज़्यादा सरकार इसमें सक्रिय है और ये पिछली वर्ष क्योंकि जो विनिवेश का लक्ष्य था उसका पूरा नहीं कर पाई थी सरकार, तो इस बार इसको बढ़ा के 1.75 लाख करोड़ कर दिया गया है विनिवेश को। यानी इसको सही टर्म प्राइवेटाइजेशन नहीं है, अगर आप अर्थव्यवस्था की भाषा में इसको समझेंगे, इकोनॉमी की भाषा में समझेंगे तो इसको हम डिसइन्वेस्टमेंट कहेंगे। एक तो इन्वेस्टमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं निवेश बोलते हैं, ठीक है, इन्वेस्टमेंट को निवेश बोलते हैं, लेकिन ये क्या है, डिसइन्वेस्टमेंट है, यानी इसमें आ, सरकार अपनी हिस्सेदारी बेचती है और प्राइवेट सेक्टर्स को मौका मिलता है। तो विनिवेश का लक्ष्य है 1.75 लाख करोड़, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम एक एक पिलर को अब हम देखते हैं। जो हमने पिलर्स अभी देखे, छह पिलर्स की बात की, उसमें सबसे पहले हम पिलर देखते हैं स्वास्थ्य यानी हेल्थ। और इसमें हेल्थ में स्वास्थ्य बजट में मैंने आपको बताया एक सौ सैंतीस प्रतिशत का इजाफा हुआ है, बहुत बड़ी बात है। और जो पहले चौरानवे हज़ार करोड़ रुपए इसका पिछली बार का बजट था, उसको बढ़ा के अब कितना कर दिया गया है, 2.38 लाख लाख करोड़, यानी 2.38 लाख करोड़, दो पॉइंट तीन आठ लाख करोड़ या कहिए two point three eight lakh crore, तो इतना कर दिया गया। ये अमाउंट आपको याद रखना है, चौरानवे हजार करोड़ से दो पॉइंट तीन आठ लाख करोड़ कर देना स्वास्थ्य बजट। और इसीलिए हम कह रहे हैं एक सौ सैंतीस परसेंट की ग्रोथ हुई है। देखिए चौरानवे हजार है, चौरानवे हजार की और ग्रोथ करते तो कितना होता, हंड्रेड परसेंट होता, लेकिन किया कितना गया है, टू पॉइंट थ्री एट लाख कर दिया गया है। तो ये दूने से वन हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो गया, ऑलमोस्ट डेढ़ के आसपास है, तो वन पॉइंट थ्री सेवन प्रतिशत ग्रोथ रेट है। ये याद रखना है, स्वास्थ्य से क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा इस पे जोर दे रहा हूँ, ठीक है। और सरकार ने बोला है कि इस मद में अगले छः सालों में करीब इकसठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च करेगी सरकार स्वास्थ्य बजट में, ये आपको ध्यान रखना है। ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसी में हम आगे आगे देखें तो पिछहत्तर हज़ार करोड़ ग्रामीण, माफ़ कीजिएगा, पिछहत्तर हज़ार ग्रामीण हेल्थ सेंटर खोले जाएंगे और सभी जिलों में जांच केंद्र बनेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये ध्यान रखना है। तो आप देख पा रहे हैं कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे किस तरह सरकार सक्रिय भूमिका में है। तो पचहत्तर हज़ार ग्रामीण हेल्थ सेंटर और हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक जांच केंद्र खोला जाएगा, ऐसा सरकार ने कहा है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, हो सकता है पूछ लिया जाए एग्जाम में। छह सौ दो जिलों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल खुलेंगे। क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल क्या होते हैं, जो बहुत ये मानिए आईसीयू के तरह, जो इसमें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल चीज़ें होती हैं उनको देखा जाता है, ओपीडी से आगे का प्रोसेस होता है। तो छह सौ दो जिलों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल खुलेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। पोषण 2.0, इस पे बहुत ज़्यादा बात हो रही है, ये याद रखना है। पोषण 2.0 क्या है, तो इसको आ, कोई ज़्यादा बहुत बड़ी बात नहीं है। पोषण 2.0 इसमें क्या किया गया है, पहले से जो प्रोग्राम चल रहे थे पोषण कार्यक्रम और पोषण अभियान, ये दो पूरक प्रोग्राम थे, इनको मिला के पोषण 2.0 कर दिया गया है। तो पोषण 2.0 क्या है, मर्जर है पोषण कार्यक्रम और पोषण अभियान का, अब इन दोनों को एक नाम दे दिया गया है पोषण 2.0, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, इसमें इतना हा हुल्ला करने जैसा कोई छान था नहीं, फिर भी ठीक है। पोषण 2.0 आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और हो सकता है पूछ ले कि क्या पूरक क्या थे, तो पोषण कार्यक्रम और पोषण अभियान आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए, स्वास्थ्य बजट में एक चीज जो है जो आपको बहुत ध्यान देना है, national centre for disease control बनाने की बात की गई है, NCDC, national centre for disease control, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है आपको कि ये खोलने की बात की गई है कि नेशनल सेंटर बनाया जाएगा फॉर डिसीज कंट्रोल, एनसीडीसी इसको बोलेंगे, ये आपको याद रखना है। और है इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफो पोर्टल को और मजबूत किया जाएगा, जो इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफो पोर्टल है, यानी कि इसमें हेल्थ के बारे में जानकारी मिलती है एक दूसरों को, उसको मजबूत किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट उतना है नहीं।
सत्रह नए पब्लिक हेल्थ यूनिट को भी चालू किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट इसमें है नहीं कि आए क्वेश्चन में, हाँ, लेकिन वैक्सीनेशन के लिए विशेष प्रावधान किया गया है और इस मद में कुल पैंतीस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए। ये बात आपको याद रखनी है। आपको समझ आ जाना चाहिए कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है। मैंने ब्लू से हाईलाइटेड किया हुआ है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको देखना है, ठीक है। तो वैक्सीनेशन के लिए कितना है, पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, ये आपको याद रखना है। अब हम आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर यानी आधारभूत संरचना पे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने बजट में चार राज्यों तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, केरल और असम के लिए नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट या जो भारतमाला प्रोजेक्ट है उसी का ये है आ, part है। तो नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट इसमें बोला गया है तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, केरल और असम में। ये पूछेगा नहीं, बस आप देख लीजिए एक बार, आपसे ये ये नहीं पूछेगा, ठीक है, बस देख लीजिए आप कि क्या बोला गया है। तो तमिलनाडु में पैंतीस सौ किलोमीटर सड़क निर्माण के लिए one point zero three lakh crore, Kerala में पंद्रह सौ किमी सड़क बनाने के लिए पैंसठ हज़ार करोड़, बंगाल में छः सौ पचहत्तर किलोमीटर सड़क बनाने के लिए पचानवे हज़ार करोड़ और असम में तेरह सौ किलोमीटर सड़क निर्माण के लिए चौंतीस सौ करोड़ रुपए दिए गए हैं। ये किस में है? ये नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट के तहत हैं, जो भारतमाला का एक पार्ट आप कह सकते हैं। लेकिन ये क्वेश्चन में पूछेगा नहीं, तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो इतना ज़्यादा फैक्ट होता है ना, वो कभी क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है। जो नई योजनाएं कुछ ऐसी होती हैं जिनमें अभूतपूर्व होता है भविष्य के लिए, वो पूछी जाती हैं। हालांकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट क्वेश्चन बनने की संभावना भी उतनी ही कम है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। मार्च दो हज़ार बाईस तक पचासी सौ किलोमीटर सड़क बनाने का ठेका दिया जाएगा। ये थोड़ा बहुत आप ध्यान रख सकते हैं। बस जो ध्यान रखने की चीज़ है वो है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय यानी एन एच ए आई के लिए एक लाख अठारह हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको याद रखनी है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के लिए एक लाख अठारह हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। यानी आप देख रहे हैं आधारभूत संरचना के लिए सरकार ने इस टाइम काफ़ी बड़े कदम उठाए हैं। और रेलवे को दिया है वन पॉइंट जीरो लाख करोड़ रुपए, ये आपको याद रखना है, ठीक है। रेलवे के लिए एक पॉइंट एक जीरो लाख करोड़ की घोषणा की गई है इस बजट में। दोस्तों आते हैं समावेशी विकास पे। तो समावेशी विकास में हम देखते हैं ई नाम के लिए, ई नाम के तहत 1.68 करोड़ किसानों का पंजीकरण किया गया है, ठीक है, और 1.14 लाख करोड़ रुपए का व्यापार मूल्य हासिल हुआ है, ऐसा सरकार ने बोला है। ई नाम के तहत आपको याद रखना कितनों का पंजीकरण हुआ है, तो 1.68 करोड़ किसानों का पंजीकरण किया गया है ई नाम के तहत। आपको ई नाम का फुल फॉर्म बताना है, जिस जिसको भी पता है कमेंट करिए ई नाम का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, और इन चीज़ों को इग्नोर मत किया करिए, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ऐसे क्वेश्चंस। मैं इसीलिए पूछता हूँ कि आपको इनसे क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो ई नाम का फुल फॉर्म आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे। इसके अलावा सौ और मंडियों को ई नाम के अंतर्गत लाया जाएगा, ऐसा सरकार ने बोला है।
एपीएमसी जिस पे किसान आंदोलन भी कर रहे हैं, तो एपीएमसी जो मंडियां हैं, कृषि अवसंरचना कोष की सुविधा प्रदान की जाएगी जिससे वे बुनियादी सुविधाओं में वृद्धि कर सकेंगे। एपीएमसी के बारे में ऐसा बोला गया है। ग्रामीण अवसंरचना विकास कोष के लिए चालीस हजार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है, ये आपको याद रखना है। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, ऑपरेशन ग्रीन स्कीम के तहत निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा, ये आपको याद रखना है। ऑपरेशन ग्रीन स्कीम किस लिए है, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है ऑपरेशन ग्रीन स्कीम निर्यात को बढ़ावा देने के लिए है, ये आपको याद रखना है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बिल्कुल ना भूलिएगा। ऑपरेशन ग्रीन स्कीम किसके लिए है, निर्यात को बढ़ावा देने के लिए। ऐसा क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा जा चुका है, स्टेट पीसीएस, यूपीएससी में, यूपीपीसीएस में पूछा जा चुका है, सीधा सीधा स्कीम का नाम लेके कि कौन किससे संबंधित है, सेंट्रल की स्कीम। तो ऑपरेशन ग्रीन स्कीम को याद को आपको याद रखना है, ये है निर्यात को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। चलिए, प्रवासी मजदूरों के लिए योजना बताते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि एक देश एक राशन कार्ड यानी one nation one ration card के तहत मजदूर देश में कहीं से भी राशन ले सकेंगे। अगर आप बिहार के निवासी हैं, दिल्ली में काम करते हैं, रहते हैं, तो आप जो एक देश एक राशन कार्ड दिखाएंगे आप दिल्ली में और आप राशन ले पाएंगे। काफ़ी अच्छी सुविधा है अगर ये अच्छे तरीके से काम कर पाती है तो। तो ये one nation one ration card आपको याद रखना है, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, समावेशी विकास का एक पहलू है। फिर आते हैं हम मानव पूंजी यानी ह्यूमन कैपिटल पे। तो ह्यूमन कैपिटल में इसके तहत पंद्रह हज़ार से ज़्यादा विद्यालयों में गुणवत्ता की दृष्टि से सुधार किया जाएगा। इतना इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है नहीं। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन सीधा पूछा जा सकता है कि कितने सैनिक स्कूल खोलने की बात की गई है, तो सौ नए सैनिक स्कूल बनेंगे ऐसा बोला गया है, और इसके लिए प्राइवेट सेक्टर की मदद ली जाएगी, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी मॉडल पे ये बनेंगे सौ नए सैनिक स्कूल। ये ध्यान रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, सौ नए सैनिक स्कूल, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिसको मैं बोलूँ ध्यान रखिएगा उसको तो स्पेशली ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये ह्यूमन कैपिटल यानी मानव पूंजी वाला जो पिलर है हम वो देख रहे हैं अब। हायर एजुकेशन कमीशन बनेगा, बहुत ज़्यादा important, very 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 most important. इसको एलिड एजुकेशन कमीशन आप बोल सकते हैं, एलाइड जो होता है इंग्लिश में, बट हायर एजुकेशन कमीशन आप इसको पढ़िए। इसके लिए कानून में संशोधन किया जाएगा और बहुत अच्छा है ये ह्यूमन कैपिटल के लिए, मानव पूंजी के लिए, रोजगार परक विद्या के लिए, रोजगार परक शिक्षा के लिए। याद रखना है आपको, क्वेश्चन पूछा जा सकता है हायर एजुकेशन कमीशन से। इसको ब्लू मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि लगातार तीन ब्लू हो जाते हैं, बट ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हायर एजुकेशन कमीशन के बारे में आपको याद रखना है और इसके लिए कानून में संशोधन किया जाएगा तब ये बनेगा, ये भी आपको याद रखना है। हो सकता है क्वेश्चन घुमा के पूछ ले कि साधारण बहुमत से हो जाएगा, कैसे हो जाएगा, तो इसके लिए कानून में संशोधन करना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात है, सात सौ पचास एकलव्य स्कूल बनाए जाएंगे, very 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 most important. और मानव पूंजी में ये तीन पॉइंट हैं जिनको आपको की पॉइंट्स हैं जिनको याद रखना है इस स्लाइड में।
750 एकलव्य स्कूल सीधा पूछा जा सकता है कितने एकलव्य स्कूल बनाने का प्रावधान किया गया है, तो 750 ये आपको याद रखना है दोस्तों। अप्रेंटिस योजना के लिए 3000 करोड़ की व्यवस्था की गई है। अनुसूचित जाति यानी एससी के च-, अ, अ, 4 करोड़ विद्यार्थियों के लिए 35,000 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है, ये आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है शेड्यूल कास्ट के लिए। तो 4 करोड़ विद्यार्थियों के लिए 35,000 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है। अप्रेंटिस योजना आपको याद रखनी है, 3,000 करोड़ की व्यवस्था इसमें की गई है। संयुक्त अरब अमीरात के साथ मिलकर स्किल ट्रेनिंग पर काम किया जाएगा, यानी स्किल ट्रेनिंग की जाएगी बच्चों की, युवकों की। और भारत और जापान के साथ मिलकर एक ऐसा प्रोजेक्ट चल रहा है, भारत चला रहा है जापान के साथ मिलके, और अब यूएई के साथ मिलके भी एक ऐसा प्रोजेक्ट चलाने की बात कही गई है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि लेह में केंद्रीय यूनिवर्सिटी बनाए जाने का ऐलान किया है। आपको पता है लेह और लद्दाख जो है अभी आपका यूटी बना है, तो उसमें इन्होंने कहा है कि लेह में केंद्रीय यूनिवर्सिटी बनाए जाने का ऐलान किया गया है। आदिवासी स्कूलों में भी एकलव्य स्कूल खोले जाएंगे, ये आपको याद रखना है। तो ये उसी 750 का ही एक पार्ट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। आदिवासी स्कूलों में एकलव्य स्कूल खोले जाने की बात कही गई है, ये आपको याद रखना है। अब आते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, जो हमारा अगला पिलर था। तो डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए 1500 करोड़ की घोषणा की गई है, ये आपको याद रखना है। डिजिटल पेमेंट के लिए 1500 करोड़ की घोषणा की गई सरकार के द्वारा। राष्ट्रीय भाषा अनुवाद मिशन शुरू किया जाएगा, very very most important, highlight करना भूल गया हूं इसको। राष्ट्रीय भाषा अनुवाद मिशन शुरू किया जाएगा, याद रखना दोस्तों, इसको मैं हाईलाइट करना भूल गया हूं, आपको ध्यान रखना है इसको, ठीक है। New Space India Limited PSLV C S fifty one को लॉन्च करेगा और ये ब्राजील के एक उपग्रह के साथ अन्य कुछ भारतीय उपग्रहों को भी स्पेस में ले जाएगा। याद रखना है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड सहायक कंपनी है इसरो की, भैया प्राइवेट कंपनी इसरो की, और ये निजी इसमें सहयोग है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड नई कंपनी बनाई गई थी, कब बनाई गई थी आपको बताना है, ये दूसरा क्वेश्चन है, कब इसकी स्थापना की गई न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की। और सरकार ने बोला P S L V C S fifty one को लॉन्च करेगा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धि है ये, बहुत खुशी की बात, गर्व की बात है कि इसरो के साथ साथ अब न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की क्षमताएं इस हद तक पहुंच गई हैं कि वो P S L V C S fifty one को लॉन्च करेगा और इसमें विदेशी उपग्रह के साथ साथ भारतीय उपग्रह भी जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकता है, बजट में भी बात हो गई इसकी, क्वेश्चन का आंसर आप जरूर करिएगा दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, भारत के 4 अंतरिक्ष यात्रियों को रूस में प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हम इसको देख रहे हैं और 4 अंतरिक्ष यात्री, जैसा कि आपको पता है कि गगनयान जाने की बात है जिस पे मानव मिशन हम बोल रहे हैं, तो उसमें चार अंतरिक्ष यात्रियों को रूस में प्रशिक्षण दिया जा रहा है जिनको भेजा जाना है। गहरा सागर मिशन शुरू किया जाएगा जिसके लिए चार हज़ार करोड़ की व्यवस्था की गई है, यानी समुद्र के अंदर चीज़ों को देखना और उसके फिर बहुत सारी जो भी हमारी खनिज संपदाएं हैं उनको सर्च करना और उनके बारे में रिसर्च करना। तो ये गहरा सागर मिशन आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गहरा सागर मिशन योजना। और इस पर कितना खर्चा किया जा रहा है ये आपको याद रखना है, चार हज़ार करोड़ रुपए की व्यवस्था इसके लिए की गई है। Very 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 most important गहरा सागर मिशन। और मैंने पूरी की पूरी लाइन को ब्लू कर दिया ताकि आप समझें इसकी इंपॉर्टेंस। चलिए फिर मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस, ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसमें जनगणना जो होने वाली है हमारी 2000 कितने के लिए होने वाली है, 21 के लिए, तो 2021 के लिए जो जनगणना होने वाली है वो पूरी तरह डिजिटल होगी और इसके लिए वित्त मंत्री ने तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो पहली बार जनगणना होगी जो पूरी तरह डिजिटल होगी, ये आपको याद रखना है। और इसके बजट के लिए तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, ये आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। गोवा सरकार को आयोजन के लिए तीन सौ करोड़ रुपए का आयोजन अनुदान दिया गया है। आपको पता है गोवा अपनी वर्षी वार्षिक जो वो है मना रहा है अपना, जो वो आज़ाद हुए थे, मतलब उनको भारत में उनको मिलाया गया था, तो उसके लिए इन्होंने 600 करोड़ का अनुदान दिया, 300 करोड़ का अनुदान दिया है, माफ़ कीजिएगा, गोवा सरकार के लिए। तो ये आपको याद रखना है। चाय बागानों के श्रमिकों के लिए एक हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, पहली बार कृषि के क्षेत्र में और जो चाय बागान के लिए इन्होंने ये एक हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है, ये आपको याद रखना है। इससे बहुत ज़्यादा हेल्प होगी चाय वाले क्षेत्र में लगे हुए श्रमिकों की और कृषकों की और उद्यमियों की, ठीक है। भारत की आकस्मिकता निधि को, जो आकस्मिक निधि होती है, उसके लिए तीस हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। राजस्व घाटा अनुदान के लिए सत्रह राज्यों को एक लाख अठारह हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए की घोषणा की गई है। ये याद रखना है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। हाईलाइट करना भूल गया हूँ इन चार पॉइंटों को, इनको आपको ढंग से देखना है, जरूर देखिएगा। राजस्व घाटा अनुदान के लिए सत्रह राज्यों को कितना है, एक लाख अठारह हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए की घोषणा की गई है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब हम देखेंगे वो पार्ट बजट का जो थोड़ा सा परेशान करता है, बट आप यहाँ पे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, एक एक चीज़ को बहुत ध्यान से देखेंगे, ये सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, क्वेश्चन यहाँ से बनता है। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि सरकार ने जो इतना बजट बड़ा, इतना बजट की घोषणा की है, वो पैसा आ कहाँ से रहा है। तो सबसे ज़्यादा पैसा उधार और अन्य देयताएं से आ रहा है, बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज। तो आप देख रहे हैं अगर हम एक रुपये की बात करें तो उसमें छत्तीस पैसे जो आ रहे हैं सबसे ज़्यादा। इसको बहुत ध्यान से देखिएगा आप इसको, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन पूछ लेता है रुपया कहाँ से सरकार को आ, आ रहा है, कहाँ सरकार ज़्यादा खर्च कर रही है, ठीक है। तो उधार और अन्य देयताओं से छत्तीस पैसे, फिर उसके बाद अगर हम देखें सारे में तो सबसे ज़्यादा बताइए कहाँ से हो रहा है, बताइए। तो फिर हो रहा है माल और सेवा कर यानी जीएसटी से 15 पैसे आ रहे हैं। उसके बाद अगर हम तीसरे नंबर पे देखें तो बताइए कहाँ से आ रहा है, इनकम टैक्स से 14 पैसे, ठीक है। फिर उसके बाद आ रहा है कॉरपोरेशन टैक्स यानी 13 पैसे। तो हमें टॉप 5 देखने होते हैं। फिर एक क्या देखेंगे, एक यूनियन एंड एक्साइज ड्यूटी, इसमें 8 पैसे आ रहे हैं। ये आपको याद रखना है, ये 5 चीज़ें क्रम में पूछ लेता है कि किस किस से आमदनी हो रही है। तो सबसे ज़्यादा बोरिंग एंड अदर लाइबिलिटीज़, तो 36 पैसे, 100 रुपये में से 36% आप ऐसे कहिए कि सौ छत्तीस परसेंट कहाँ से आ रहा है, उधार और अन्य देवताओं से। फिर जीएसटी से 15%, फिर आ रहा है आपका आयकर से यानी इनकम टैक्स से 14%, फिर आ रहा है आपका निगम कर यानी कॉरपोरेशन टैक्स से 13%, और फिर उसके बाद है केंद्रीय उत्पाद शुल्क यानी यूनियन एक्साइज ड्यूटी 8 पैसा। और भी आपको देखना हो तो आप देख सकते हैं कि 6 पैसा आपको मिल रहा है नॉन टैक्स रेवेन्यू से, ऋण भिन्न पूंजी प्राप्तियां, लेकिन आप कंफ्यूज होइए होइएगा इसमें मत देखिए ज़्यादा। सिर्फ आपको उधार और अन्य देता है यानी 1% ये पहला नंबर पे ये, माल और सेवा कर जीएसटी दूसरे नंबर पे ये, उसके बाद आयकर तीसरे नंबर पे ये, उसके बाद निगम कर कॉरपोरेट टैक्स चौथा, और फिर last but not the least केंद्रीय उत्पाद शुल्क ये है पांचवा, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने पूरी कोशिश की है बजट ऐसा बनाया जाए वीडियो कि आपको आ जाए मजा, ठीक है। और कितना अच्छा लगा आपको वीडियो जरूर बताना है आपको वीडियो के अंत में, हालांकि अभी तो काफ़ी सारी चीज़ें देखनी है वो देखिए। चलिए, हमने देखा रुपया आ कहाँ से रहा था, अब देखते हैं रुपया जाएगा कहाँ, यानी सरकार कहाँ सबसे ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है, ठीक है। तो अगर हम इसमें सबसे ज़्यादा देखें तो करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा सबसे ज़्यादा सोलह प्रतिशत, ठीक है, यानी सोलह पैसा, दोनों जैसा आप समझना चाहें वैसे समझिए, बट समझिए वो इम्पोर्टेंट है। फिर दूसरे पे देखें, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ हुआ, ब्याज अदायगी जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो सबसे ज़्यादा है बीस पैसा। फिर उसके बाद है करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा, तो पहला होगा आपका ब्याज अदायगी यानी इंटरेस्ट पेमेंट्स, फिर दूसरा है आपका करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा, फिर उसके बाद आपका तीसरा क्या है दोस्तों, तीसरा है केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएं जो सेंट्रली की स्कीम होती हैं, सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स होती हैं, तीसरा उसमें सबसे ज़्यादा जा रहा है। फिर उसके बाद आप दोनों चीज़ें देख सकते हैं, अदर एक्सपेंडिचर आप देखिए चौथा, और वित्त आयोग और अन्य अंतरण आप देखिए पांचवा, ठीक है, क्योंकि अदर एक्सपेंडिचर भी दस पैसा है और वित्त आयोग और अन्य अंतरण भी पाँच पैसा है, तो आप इनको या तो चौथा चौथा रखिए या चौथा पांचवा रखिए। और इसके बाद फिर आपका केंद्रीय प्रायोजित योजनाएं आ जाएंगी, और जो कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड हैं, और आर्थिक सहायता यानी सब्सिडीज़ भी आप देखिए काफ़ी 9 पैसे सब्सिडीज़ पे खर्च किए जा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा सब्सिडी। और डिफेंस पे इस बार 8 पैसा है, तो ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन हमको क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है, ब्याज अदायगी पहला 5 में मोस्टली काम हो जाता है, 5 से ज़्यादा नहीं पूछा जाता, ठीक है। तो पहला ब्याज अदायगी, दूसरा है करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा, फिर तीसरा हमारा है केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएं, फिर चौथा हमारा है अन्य व्यय यानी अदर एक्सपेंडिचर, इसको भी आप अगर चौथा ही मान लेते हैं तो फिर आपको दो चीज़ें और देखनी पड़ जाएंगी, और वो है केंद्रीय प्रायोजित योजनाएं और फिर है आर्थिक सहायता यानी सब्सिडी, इनका बन जाएगा पांचवा नंबर। फिर आपका बचेंगे पेंशन्स और डिफेंस, ठीक है। तो आप इसको जैसे समझना चाहें वैसे समझ लीजिए, 1 2 3 भी अगर देख लेंगे तो भी काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं जो चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान से देखनी है। तो सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, बजट का सार। तो बजट एट ए ग्लांस, इसमें आपको सिर्फ ये देखना है, ये वाला जो पोर्शन है इसको देखिएगा, क्योंकि आपको इतना सारा जानने की ज़रूरत होती नहीं है। तो राजस्व प्राप्तियां अगर हम इसमें देखें तो ये कितनी है, 1788424 करोड़ में है, ये आपको याद रखना है, 17,88,424 करोड़, ठीक है। तो ये राजस्व प्राप्तियां हो रही हैं। फिर उसके बाद पूंजी प्राप्तियां हैं, पूंजी प्राप्तियों में 16,94,812 करोड़ हैं। राजस्व प्राप्तियां कितनी हैं, 17,88,424, सही पढ़ रहा हूँ ना मैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, हाँ 17,88,424 जो है। ये देखो बजट क्या है, अनुमानित है, तो आपको संशोधित नहीं देखना है, 2020-21 का नहीं देखना है, हम 21-22 का अनुमानित देख रहे हैं, ठीक है। तो राजस्व प्राप्तियां सत्रह हजार, सत्रह लाख अट्ठासी हजार चार सौ चौबीस हैं। पूंजीगत प्राप्तियां कितनी हैं, 16,94,812। कुल प्राप्तियां जो हैं, अगर हम 1 और 4 को जोड़ दें तो कुल प्राप्तियां कितनी है हमारी, 34,83,236। इसमें तो आपको कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। राजस्व प्राप्तियां और पूंजीगत प्राप्तियों को जोड़ दिया गया है तो ये हो गई है 34,83,236। आपसे सीधा अमाउंट पूछा जाता है, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसकी पीडीएफ भी आपको चाहिए तो टेलीग्राम पे मेरे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बट अभी आप देखिए, खुद से पढ़ेंगे तो आप समझ नहीं पाएंगे इसको। राजस्व प्राप्तियाँ 17,88,424, पूंजीगत प्राप्तियाँ हैं 16,94,812, और कुल प्राप्तियाँ इन दोनों को मर्ज कर दिया है 1 और 4 को, तो ये कितनी हो गई हैं, 34,83,236, ठीक है। तो ये हुई प्राप्तियों की बात। अब हम देख लेते हैं डेफिसिट स्टैटिक्स, यानी डेफिसिट कितना है। तो राजकोषीय घाटा सबसे पहले देखते हैं, क्वेश्चन बन जाता है। तो राजकोषीय घाटा सरकार ने एस्टिमेट किया है कि 6.8% रहेगा, जो कि पिछले वर्ष जो था 2020-21 में वो नौ नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत था। तो राजकोषीय घाटा सरकार ने बोला पंद्रह लाख छः पंद्रह लाख छः हज़ार आठ सौ बारह लाख रुपए लाख करोड़ का होने वाला है। ये करोड़ में है, ये आपको याद रखना है। पंद्रह लाख छः हज़ार आठ सौ बारह लाख करोड़ का ये है, सिक्स पॉइंट एट प्रतिशत इसको माना है। और अगर आपसे पूछ ले कि प्रीवियस ईयर में संशोधित कितना था तो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट था। सरकार ने बोला है कि वो सिक्स पॉइंट एट इसको कर लेगी, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा होता क्या है तो दो शब्दों में जल्दी समझ लीजिए, हालांकि वीडियो लंबा हो रहा है, कि राजकोषीय घाटा वो होता है कि सरकार कितना पैसा उधार लेना पड़ेगा अपनी पूर्तियां करने के लिए। जैसी जैसे कि देखिए, प्राप्तियां मान लीजिए सौ रुपये की हुई और सरकार खर्च कर रही है एक सौ दस रुपये, तो दस रुपये कहाँ से आएंगे? सरकार जो उधार लेगी, तो वही राजकोषीय घाटा कहलाता है। ये आपको याद रखना है। बात समझ में आई? चलिए, राजस्व घाटा कितना है? फाइव पॉइंट वन प्रतिशत। इस आप इसको परसेंटेज में याद रखिए, अमाउंट इसका पूछेगा नहीं। राजकोषीय घाटा भी आपको परसेंट में याद रखना है सिक्स पॉइंट एट, राजस्व घाटा फाइव पॉइंट वन, प्रभावी राजस्व घाटा फोर पॉइंट वन और प्राथमिक घाटा है थ्री पॉइंट वन, ठीक है। तो ये कम क्यों है? आपको अगर प्रभावी राजस्व घाटा, प्राथमिक घाटा पता है तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। नहीं पता तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं इकोनॉमिक्स की वीडियो चला ही रहा हूँ बिल्कुल फ्री, उसमें ये सारी चीज़ें भी मैं बताऊंगा ही, तो वहाँ आप देख लीजिएगा। चलिए, अब राजकोषीय घाटा वित्त पोषण के स्रोत क्या हैं? जो राजकोषीय घाटा हो रहा है वो कहाँ से आएगा? फाइनेंस, तो इन्होंने वो बताया है, ये बहुत ज़रूरी है नहीं है देखने की ज़रूरत कि बाजार उधार कितना लेगी सरकार, भविष्य निधियाँ क्या हैं, ये आपको क्वेश्चन कहीं नहीं पूछेगा, इसको जाने दीजिए। प्राप्तियाँ, अगर रिसिप्ट्स की बात करें कि सरकार की प्राप्तियाँ कहाँ कहाँ से हो रही हैं, तो पूंजीगत प्राप्तियाँ कितनी हो रही हैं, और तो पूंजीगत प्राप्तियाँ हैं आपकी, ये उसी का है, इसको छोड़ दीजिए आप, ये भी नहीं, आगे इसको देखते हैं, यहाँ पे आपको समझ नहीं आएगा। भारत सरकार का एक्सपेंडिचर, तो केंद्र का व्यय कितना हो रहा है, ये हो रहा है साठ नौ जीरो एक चार, और केंद्रीय क्षेत्र का इतना आपसे पूछेगा नहीं, इसको भी आप जाने दीजिए। ये सब चीज़ें जो इम्पोर्टेंट हैं उनको मैं आपको बता ही दूंगा, ठीक है। इसमें भी से भी आपको जानने के लिए कुछ नहीं है। जो चीज़ें इसमें आपको समझ नहीं आई हैं इस वाली स्लाइड में, इस वाली स्लाइड्स में और इस वाली स्लाइड में, ये आपको मैंने हिंदी में लिखी हैं फिर से, आप इसको जब पढ़ें तो इस वाली स्लाइड्स को छोड़ दीजिएगा, ये आपको पूछा जाना है नहीं, मैंने सिर्फ रख दिया है उन स्लाइड्स को कि अगर आपको डीप में पढ़ना हो तो आप अपने से देख लीजिएगा, वो आएगा नहीं, हालांकि ये गारंटी है। दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए कुल चौंतीस लाख तिरासी हज़ार जो दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए के व्यय का बजट पेश किया गया है। ये मैंने आपको बताया कि पूंजीगत और वो दोनों को मिला दिया गया, पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय को, तो कितना आ रहा था चौंतीस तिरासी दो दो सौ छत्तीस। क्वेश्चन जो आपसे पूछेगा वो ऐसे ही पूछेगा, अलग अलग नहीं पूछेगा, इसलिए मैंने आपको सही से स्लाइड में बताया, बस वहाँ दिखाने के लिए उस स्लाइड्स को रखा हुआ था, ठीक है। तो आप इस स्लाइड को देख लेंगे, काम हो जाएगा। तो चौंतीस तिरासी दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए के व्यय का बजट पेश किया गया इस बार सरकार के द्वारा।
और ये चालू वित्त वर्ष के संशोधित अनुमान कितने हैं, चौंतीस पचास तीन सौ पाँच। तो ये लगभग बराबर है, थोड़ा सा ही अधिक है किससे, ठीक है। तो आप ये देख रहे हैं कि देखिए चौंतीस तिरासी है, ये चौंतीस पचास है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा है और इससे। और ये क्या है, ये जो 2000, देखिए ये क्या है, ये अनुमान है आने वाले समय का। ये क्या है कि अगले वर्ष सरकार जो इस 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर में सरकार कितना व्यय करेगी। और ये क्या है कि 2000, ये जो 20 वाला है, 20-21 वाला है, इसमें सरकार कितना कर चुकी। तो ये चौंतीस पचास तीन सौ पाँच है और ये चौंतीस तिरासी दो सौ छत्तीस है, ये ध्यान रखना है। इसीलिए संशोधित अनुमान क्या है, जो वित्त वर्ष ये चल रहा है इसमें कितना हो चुका। ये कब पता चला हमको, जो आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया, क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण क्या है, उपलब्धियों का खाका है, और बजट क्या है, आने वाली उपलब्धियों के अनुमान, अनुमान होते हैं, ठीक है। बजट क्या है, अनुमान है आगामी वर्ष का, और आर्थिक सर्वेक्षण क्या होता है, पिछले वर्ष की उपलब्धियों का बखान, ठीक है, ये याद रखना है। तो ये आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया और ये बजट में, इसीलिए आर्थिक सर्वेक्षण एक दिन पहले पेश किया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। पूंजी व्यय की अगर हम बात करें तो पूंजी व्यय कितना है, पाँच चौवन दो सौ छत्तीस, और जो दो हज़ार इक्कीस बाईस बीस इक्कीस के लिए कितना था, चार उनतालीस एक सौ तिरसठ। तो पूंजीगत व्यय क्या होता है, पूंजी व्यय वो होता है जिसमें आ, या तो आपका कुछ जो आपकी पूंजी है, जो आपका एसेट है बढ़ जाता है, या फिर एसेट ये मान लीजिए बढ़ जाता है, ठीक है, एसेट बढ़ जाता है या लायबिलिटी कम हो जाती है, पूंजीगत व्यय कहलाता है। तो पूंजी व्यय कितना है, पाँच चौवन दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए, और ये पहले कितना था, चार उनतालीस एक सौ तिरसठ, ठीक है। तो ये याद रखना, पूंजीगत व्यय कितना है ये आपको याद रखना है। बजट दस्तावेज के मुताबिक राजस्व खाते पे व्यय कितना हो रहा है, उनतीस उनतीस ट्रिपल जीरो, ठीक है। तो उनतीस लाख उनतीस हजार करोड़ रुपए अनुमानित हैं इसमें राजस्व व्यय में। और राजस्व व्यय क्या होता है, जिससे ना तो एसेट बढ़ती है और ना जिससे लायबिलिटी कम होती है, ठीक है। और पूंजीगत के व्यय मैंने क्या बताया, जिससे एसेट बढ़ती है, ठीक है, ये एसेट है, ये एसेट बढ़ जाती है या फिर लायबिलिटी कम हो जाती है, वो कहलाता है पूंजीगत व्यय। लेकिन राजस्व व्यय क्या होता है, जिससे ना तो एसेट बढ़ती है ना लायबिलिटी कम होती है। जैसे कि मान लीजिए कोई सड़क टूट गई तो सड़क को फिर से मरम्मत करवाना, तो वो क्या है, राजस्व व्यय, उससे नई सड़क तो नहीं बनी बल्कि मरम्मत कराई, तो ये राजस्व व्यय कहलाता है और अच्छा नहीं होता। पूंजीगत क्या है, व्यय क्या है, मान लीजिए नई सड़क का निर्माण करा दिया तो पूंजीगत व्यय है, क्योंकि उससे क्या हो रहा है कि आने वाले समय में सरकार को टोल मिलेगा, उससे टोल टैक्स मिलेगा, तो इसलिए पूंजीगत व्यय अच्छा माना जाता है, ठीक है। तो राजस्व व्यय हम कितना कह रहे हैं, उनतीस लाख उनतीस हज़ार करोड़, और इसके अनुसार खर्चा कितना, पिछले वर्ष कितना खर्चा हुआ है 2020-21 में, तो तीस एक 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 चार दो, ठीक है। तो इसमें ये ज़्यादा हुआ है और ये थोड़ा कम है उसकी अपेक्षा। तो आपको ये याद रखने हैं जो ब्लू लाइन वाले हैं, और ब्लैक वाले भी कर लेना, बट हाँ ब्लू वाले तो आपको होने ही चाहिए। राजकोषीय घाटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको दोबारा बताया। राजकोषीय घाटा सरकार का क्या बोला है कि 6.8% सरकार इसको रखने की उम्मीद कर रही है। हालांकि जो चालू वित्त वर्ष है यानी 2020-21 के लिए कितना हो गया है, 9.5%। और ये क्यों है आप जानते हैं, सरकार का ड्यू टू कोविड बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ है, बहुत सारी सुविधाएं देनी पड़ी हैं, इसलिए 9.5 करोड़ है। लेकिन इस बार सरकार ने इसको 6.8 तक लाने की बात कही है और आने वाले समय में इसको 4 के पास लाने की बात है 2023-24 के आसपास तक। तो अभी इसको देखेंगे, फिलहाल आपको याद रखना है 6.8%, ठीक है। तो ये था आज के लिए। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। मेहनत अगर आपको अच्छी लगी और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ज़रूर, लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और हमें बताइएगा कैसी लगी वीडियो। और इसका जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नीचे वीडियो के। और तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू. पढ़ते रहिए और हमें सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much, have a good day, जय हिंद।